नमस्कार दोस्तों दोस्तों Niramaya Health Center के video में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं डॉक्टर Baisakh Jajodia.
मैं डॉक्टर Sawan Jajodia.
दोस्तों dust allergy एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जिससे बहुत लोगों को जूझना पड़ता है, बहुत ज़्यादा तकलीफदेह प्रॉब्लम हो जाता है कई बार। जनरली इसके लिए लोग सेट्रीजन या स्टेरॉयड ऐसी कुछ एलोपैथिक दवाइयाँ यूज़ करते हैं जिनका नुकसान भी है, बहुत साइड इफ़ेक्ट भी बहुत ज़्यादा है और रिलीफ भी देती है तो थोड़ी देर के लिए देती है। इस video में हम आपको सिर्फ ऐसी तीन होम्योपैथिक दवाइयाँ बताएंगे जिसके कंटिन्यू यूज़ से आप इस प्रॉब्लम से हमेशा के लिए, याद रखिए हमेशा के लिए आप इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो इस video को आप लास्ट तक ज़रूर से देखें।
बिल्कुल बिल्कुल,
दोस्तों हमारी पहली दवाई है allium cepa. ये dust allergy की रामबाण दवाई है, best medicine है होम्योपैथिक में। ये दवाई क्या करती है, जब जनरली dust allergy में स्नीजिंग बहुत ज़्यादा होती है, छींके बहुत कंटिन्यू छींके आती रहती है, नाक से पानी एकदम बहता रहता है, आंखों से पानी बहता है, इतनी ज़्यादा जलन और नाक बार बार हम पहुंचते हैं जिस वजह से नाक के चारों तरफ एकदम जलन होने लगती है, छिल जाता है, तो ऐसी नाक में भारीपन रहता है, सर में भारीपन रहता है।
लगातार, बिल्कुल बिल्कुल छिल जाता है और भारीपन रहता है नाक के एरिया में।
तो ऐसी प्रॉब्लम्स के लिए जिसमें छींके बार बार आ रही हो स्पेशली, ऐसी प्रॉब्लम्स के लिए allium cepa thirty बहुत ही शानदार मेडिसिन है।
एक्चुअली क्या है कि ये प्रॉब्लम्स जो है, जैसे जो सिम्टम्स अभी डॉक्टर ने बताया, ये डस्ट एलर्जी के बहुत कॉमन सिम्टम है और यही कॉमन सिम्टम इस दवाई के भी हैं।
बिल्कुल
तो ये दवाई जो है होम्योपैथी में, अगर हम होम्योपैथिक दवाइयों की बात करें जो सबसे तेज काम करती है, ये दवाई नंबर वन पे आएगी। कुछ सेकंड्स में दोस्तों ये दवा काम करती है। मुझे याद है एक बार एक आर्मी से कोई ऑफिसर आए थे हमारे पास और उनको डस्ट एलर्जी की प्रॉब्लम थी। तो जैसे वो मतलब कंसल्टेशन के लिए बैठे, उन्होंने अपना प्रॉब्लम्स बताया, तो फिर मैंने उनको, हम क्या करते हैं एक डोज मुंह में देते हैं, तो वो खड़े हुए और उनके मुंह में मैंने एक डोज दवाई दी, तो दो तीन सेकंड लगा फिर उनको बैठने में। तो जैसे ही वो बैठे उन्होंने मुझे बताया कि मुझे काफ़ी रिलीफ लग रहा है।
बिल्कुल।
तो अब देखिए कि ये सेकंड्स में काम करती है ये दवाई, बहुत ही शानदार दवाई है,
इनफैक्ट लास्ट वीक की मैं आपको बात बता रहा हूँ। लास्ट वीक मुझे ऐसे स्नीजिंग और इस तरह का कुछ फीलिंग हो रहा था, तो यहीं पे हम लोग थे, मैंने एक डोज allium cepa की ली और आप यकीन नहीं करेंगे दोस्तों, विद इन फाइव सेकेंड्स मुझे स्नीजिंग और इन सब से रिलीफ मिलने लग गया था।
बिल्कुल
तो ये मेडिसिन एकदम जो एक्चुअली लिटरली रामबाण की तरह काम करती है।
काम करती है। और इसके सामने दोस्तों सेट्रिजिन वेट्रिजिन सब फेल है।
बिल्कुल
तो इस दवाई की आपको दो बूंदें दिन में तीन बार यूज़ करनी है।
दो से तीन महीने तक आप इसको यूज़ करें और खाने के पहले आधा घंटा पहले यूज़ करें।
ये दवाई आप थर्टी पोटेंसी में लें।
बिल्कुल। दोस्तों हमारी दूसरी मेडिसिन है पोथोस फेटिडस मदर टिंचर। बहुत ही शानदार दवाई है डस्ट एलर्जी की। जिन लोगों को डस्ट एलर्जी रहती है, काफ़ी लोगों में ब्रीदिंग डिफिकल्टी भी होती है, यानी सांस लेने में उनको दिक्कत रहती है, थोड़ी सी दमा अस्थमा की शिकायत रहती है। तो इस प्रॉब्लम के लिए, खास करके इस प्रॉब्लम में पोथोस फेटिडस बहुत ही शानदार काम करती है। जो आपको रात को सोने के टाइम हो सकता है थोड़ी सी वीजिंग की साउंड या सुई सुई की साउंड सुनाई दे, सांस लेने में तकलीफ हो थोड़ा चलने पे या सीढ़ियाँ चढ़ने पे जब आपको एलर्जी होती है, तो इस दवाई की आपको पंद्रह बूंदें यूज़ करनी है।
बिल्कुल। पंद्रह बूंदे पंद्रह बूंदे दिन में तीन बार हल्के ल्यूकवार्म वाटर में मिला के, आप आधा कप वाटर में मिला के दिन में तीन बार इसको ज़रूर से लें।
बिल्कुल, आधा कप हम्म जरूर से लें।
हमारी नेक्स्ट मेडिसिन और लास्ट मेडिसिन है इसके लिए कैल्केरिया कार्ब वन एम यानी वन थाउजेंड पोटेंसी में।
बिल्कुल,
ये एक तरह से आपको कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन डस्ट एलर्जी के लिए बोल सकते हैं,
यानी ये दवा आपकी डस्ट एलर्जी को जड़ से ठीक करेगी और आपके शरीर में इम्यूनिटी पावर को बहुत हद में ये बढ़ाएगी।
जड़ से ख़त्म करेगी। बिल्कुल
तो इम्यूनिटी पावर बढ़ेगी तो एलर्जी की प्रॉब्लम भी आपकी काफ़ी हद में रिड्यूस हो जाएगी।
बिल्कुल।
ये दवा आपको हफ्ते में एक बार करके एक ही डोज लेना है,
सुबह सुबह खाली पेट में कैल्केरिया कार्ब वन थाउजेंड पोटेंसी की आप दो बूंदे सुबह सुबह खाली पेट में सप्ताह में एक दिन सिर्फ आपको लेना है।
बिल्कुल लें, और आठ हफ्ते तक आप इसको लें। तो ये तीनों दवाइयाँ आप दो से तीन महीने तक लीजिए, देखिए आपकी डस्ट एलर्जी की प्रॉब्लम काफ़ी हद में दूर हो जाएगी, बिल्कुल ठीक हो जाएगी।
बिल्कुल
इसके अलावा डस्ट एलर्जी के लिए हम आपको दो तीन टिप्स और दे देते हैं साथ में, जो दवाइयों को बहुत हेल्प करेंगे, दवाइयों को मदद करेंगे।
बिल्कुल
जिसमें सबसे पहला है vitamin C. Vitamin C immunity power को इम्प्रूव करने में बहुत हेल्प करता है।
बिल्कुल।
तो जिन लोगों को एलर्जी की प्रॉब्लम रहती है, डस्ट एलर्जी, उनकी इम्यूनिटी लो रहती है। तो विटामिन सी में क्या आता है, जैसे खट्टे फल वगैरह हो गए, संतरे, बिल्कुल बिल्कुल, नींबू, तो इन सब चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करें तो आपको इम्यूनिटी इम्प्रूव होगा और डस्ट एलर्जी में भी काफ़ी फ़ायदा होगा।
खट्टी चीज़ें, ऑरेंजेस हो गए, मौसमी हो गया, ये सब चीज़ें। बिल्कुल बिल्कुल। इसके साथ आप हनी ज़रूर से ले, हनी यानी मधु, एक चम्मच शहद आप डेली ले, आपको इम्यूनिटी में बहुत इम्यूनिटी आपकी इंक्रीज होगी तो अल्टीमेटली आपको एलर्जी में फ़ायदा होगा।
बिल्कुल फ़ायदा होगा। एक्चुअली क्या हनी क्या करता है, जो एलर्जेंस होते हैं ना, जिससे डस्ट एलर्जी होती है, उनके अगेंस्ट रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है। कोशिश करें कि हनी आपको लोकली मिल जाए, अगर लोकल हनी मिल जाए
बिल्कुल, अगर लोकली आपका जो जिस एरिया में आप रहते हैं उस एरिया का अगर हनी है तो that is the best.
Best, but अगर नहीं मिलता है तो आप मार्केट से भी ले सकते हैं, डाबर, पतंजलि वगैरह का। इसके अलावा थर्ड में steam, steam inhalation बहुत ही इफेक्टिव है डस्ट एलर्जी के लिए।
Steam,
स्टीम से आपके जो रेस्पिरेटरी सिस्टम में अगर कुछ टॉक्सिन्स हैं या कफ है, वो बलगम है, वो निकल जाएगा। वो निकल जाएगा तो जो सांस लेने में तकलीफ हो, होती है या छींके वगैरह आती है, जो प्रॉब्लम्स होता है वो काफ़ी हद में रिड्यूस हो जाएगा। नाक के एरिया में जो कंजेशन है वो रिलीफ हो जाएगा।
तो ये भी आप ज़रूर से करें।
इस video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं। तो अगले video में आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए thank you.